Hello friends, welcome to my channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Edmund Spenser का सोनेट जिसका नाम है लाइक एज ए huntsman और ये Edmund Spenser का 67 सोनेट है जो कि Edmund Spenser का एक कलेक्शन है जिसका नाम है एमोरिटी, उसमें से लिया गया है। तो इस यानी कि ये जो आपका सोनेट है लाइक एज ए huntsman, इसकी summary according to stanza wise वो हमने कर ली है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे इस सोनेट से रिलेटेड क्वेश्चन कि किस तरीके से अगर कोई क्वेश्चन आता है, जैसे कि write critical appreciation on the poem या sonnet like as a huntsman, तो उसका आपको आंसर किस तरीके से लिखना है उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं। इंट्रोडक्शन, पहला जो पॉइंट बनता है वो है इंट्रोडक्शन, जिसमें हम सोनेट के बारे में और जो Edmund Spenser है उनके बारे में थोड़ा बहुत बताएंगे। सो, सबसे पहली लाइन है Edmund Spenser sonnet 67 is one of eighty five, eighty fifth sonnet from Amoretti which was written about his courtship of Elizabeth Boyle. तो यहाँ पर बताया गया है कि जो Edmund Spenser है उनका एक सोनेट है 67 जिसका नाम है लाइक एज ए huntsman. ये किसका पार्ट है? ये एमोरिटी का पार्ट है। एमोरिटी में टोटल 85 सोनेट्स हैं। विच वाज रिटन अबाउट, जो कि किसके ऊपर लिखे गए हैं, उनकी कॉर्टशिप ऑफ एलिजाबेथ बॉयल, यानी कि इनकी जो वाइफ है उनसे यानी कि रिलेट करते हैं। Spenser and Boyle were married in 1594। जो स्पेंसर है उनकी जो वाइफ जिनका नाम है बॉयल, इनकी शादी हुई थी 1594 में। Sonnet 67 uses as a hunting theme metaphor common in sixteen century. ये जो सोनेट है 67 जिसका नाम है लाइक एज ए huntsman, इसकी जो मेन थीम है वो क्या है, हंटिंग, शिकार करना। एंड इसके साथ ही ये जो सोनेट है इसमें बहुत सारे क्या है मेटाफर का यूज़ किया गया है। एंड सिक्सटीन सेंचुरी में इंग्लैंड में मेटाफर का यूज़ करना बहुत ज़्यादा कॉमन था। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर जहाँ इंग्लैंड लिखा है वहाँ पर आपको लिखना है Edmund. Edmund comparing the woman to a deer. Edmund है जो उन्होंने अपना ये जो सोनेट है लाइक एज ए huntsman, इसमें वुमेन को कंपेयर किया है डियर के साथ। डियर का मीन्स होता है हिरन। And the man to a huntsman, and इसके साथ ही जो लवर है उसको कंपेयर किया है huntsman शिकारी के साथ। इन परसूट, जो कि और ये जो huntsman है ये क्या है, अपनी बिलव्ड जो कि एक डियर के रूप में बताई गई है उसका पीछा करता है। इसके बाद आगे लिखा हुआ है subject matter of the sonnet, and इसमें लिखा हुआ है in this sonnet the lover compare himself to huntsman. ये जो सोनेट है इसमें लवर को कंपेयर किया गया है huntsman के साथ। Who has been in pursuit of his prey, जो कि पीछे पीछे भागता है किसके, अपने प्रे यानी कि शिकार के। और इसका शिकार क्या है, डियर, जिसे मेटाफर के रूप में यूज किया गया है। डियर का यहाँ पर मीन्स है लेडी लव यानी कि उनकी बिलव्ड।
But this chase has completely exhausted him because his game has escaped. लेकिन उनका ये जो प्रयास था वो कम्प्लीटली क्या है, बेकार जाता है, क्योंकि उनका गेम मीन्स कि उनका जो शिकार है हैज़ एस्केप्ड, वो उनसे बचकर निकल चुका है। मीन्स कि अगर कोई शिकारी है वो अपना शिकार करता है, लेकिन अगर उसका शिकार वहाँ से भाग जाए तब क्या है कि उसका जो भी ये गेम है मीन्स कि ये शिकार करना जो भी उनका कार्य है वो क्या है, खराब हो जाता है। ही रियलाइज, तो वो जो huntsman है उसने रियलाइज किया his chase और हंट, यानी कि उनका ये जो हंट, ये जो शिकार है, has been a vain attempt. ये क्या है कि उनका एक बेकार का, वेन का मीन्स होता है बेकार, बेकार या फिर व्यर्थ, अटेम्प्ट का मीन्स होता है प्रयास। तो उन्होंने ये रियलाइज किया कि ये जो प्रयास कर रहे हैं, ये जो एफर्ट्स कर रहे हैं, ये सभी क्या है, वेन है, बेकार हैं। इन ए डिजेक्टेड मूड, और उनका जो मूड है वो खराब हो जाता है, जिसके कारण क्या है, the lover hunter feel desperate and tired. तो यहाँ पर क्या है कि वो जो huntsman है वो थक जाते हैं एंड वो उदास हो जाते हैं। He sit down to relax in a shady place along with his hounds. And इसके साथ ही क्या है कि वो एक शैडी प्लेस, एक छायादार प्लेस है जो उसके नीचे बैठ जाते हैं, यानी कि शैडी प्लेस मीन्स कि वहाँ जहाँ पर भी पेड़ वगैरह होंगे उनकी छाया के नीचे बैठ जाते हैं कुछ समय के लिए रिलैक्स करने के लिए। विद his horns, अपने जो शिकार है, शिकारी है वो क्या है, अपने साथ कुत्ते लेकर जाते हैं, डॉग्स लेकर जाते हैं। तो वहीं ये जो हॉर्न्स है इसका मीन्स वही है कि वो अपने हॉर्न्स, अपने जो डॉग्स हैं उनके साथ बैठ जाता है। लेकिन अगर हम इसका मेन जो सही सेंस है वो ये है, यहाँ पर हॉर्न्स का मीन्स है कि जो huntsman है, जो लवर है, उसकी जो भी डिज़ायर्स थी, जो भी इच्छाएं थी कि अपनी बिलव्ड को प्राप्त करना, यानी कि उस डियर का शिकार करना, वो जो भी इच्छाएं वगैरह थी उन सब इच्छाओं के साथ क्या है कि वो निराश हो जाते हैं और वो एक जगह पर जाकर बैठ जाते हैं। Who are panting because of their failure to capture his prey. तब क्या है कि जब ये यानी कि वो अपने हॉर्न से जो अपनी जो भी इच्छाएं वगैरह हैं उसके साथ बैठ जाते हैं, जो कि पेंटिंग करती है कि वो क्या है कि अपना जो शिकार है, जो प्रे है, उसे कैप्चर यानी कि उसे पकड़ने में क्या है वो फेल हो चुके हैं, यानी कि वो असफल हो चुके हैं। The hounds metaphorically means his desire, thought, even strategy to chase his beloved. यहाँ पर जो हॉर्न्स है इसका मीन्स क्या है, इसका मीन्स यानी कि मेटाफर के रूप में डिज़ायर, थॉट, उनकी जो भी इच्छाएं थी, उनके जो भी विचार थे, एंड इसके साथ ही उनकी जो भी स्ट्रैटेजीज थी जिसके थ्रू वो अपने बिलव्ड मीन्स कि उस डियर को शिकार कर पाते, उसके बारे में है। He has decide to forsake the hunt and the prey. तब क्या है कि वो जो huntsman है वो क्या है, निराश हो जाते हैं एंड इसी कारण फोरसेक का मीन्स होता है गिव अप कर देना, छोड़ देना।
तब क्या है कि वो डिसाइड करते हैं कि वो ये हंट, ये जो शिकार है, इसे छोड़ देंगे। मीन्स कि अब वो डियर का पीछा नहीं करेंगे। बट he observe, लेकिन उन्होंने ऑब्जर्व किया the same gentle deer returning the same way without any fear looking for the next brook. तब उन्होंने देखा कि जिस डियर के पीछे वो भाग रहे हैं वो डियर है जो वो खुद ही क्या है वहाँ पर आ गया है। अब वो जो डियर है, पहले तो क्या था कि वो जो डियर है वो उस huntsman से दूर दूर जा रहा था, यानी कि वो उससे डर रहा था, लेकिन अब वो जो डियर है वो डर नहीं रहा है और वो वहीं सेम वे वहाँ पर आ गया है। For the next brook, next brook का मीन्स यहाँ पर है अगली, ब्रुक का मीन्स होता है नदी, छोटी नदी। Where she could quench her thirst, जहाँ पर वो जो डियर है वो आई है अपनी प्यास को बुझाने के लिए। थ्रस्ट का मीन्स होता है प्यास और क्वेंच का मीन्स होता है बुझाना, अपनी प्यास है जो उसे बुझाने के लिए वहाँ आती है। For she could also be equally thirsty, क्योंकि वो भी चाहती थी, यानी कि इसका जो रियल सेंस है वो ये है कि वो जो बिलव्ड है वो भी चाहती थी उस लवर के पास जाना, लेकिन वो चाहती थी कि वो जो लवर है वो उसके साथ जोर ज़बरदस्ती ना करे, उसकी इच्छाएँ, उसकी जो डिज़ायर है उसका भी ध्यान रखे। लेकिन क्या है कि यहाँ पर जो लवर है वो स्टार्टिंग में क्या है कि बहुत ज़्यादा उसका पीछा करता है उसकी इच्छा के बिना, यानी कि जो बिलव्ड है उसकी इच्छा के बिना ही क्या है वो उसको प्राप्त करना चाहता था, जिसके कारण जो बिलव्ड है वो उससे दूर दूर भागती है। लेकिन जैसे ही लवर ये सब करना छोड़ देता है तब जो बिलव्ड है वो क्या है कि खुद ही उसके पास चली जाती है। आगे लिखा हुआ है she come straight to him, तब क्या है कि वो जो डियर है वो उस huntsman के पास आती है, मीन्स कि जो बिलव्ड है वो उस लवर के पास आती है विदाउट फियर, बिना किसी डर के। Because of the deer thrust, trust, sorry trust है, ठीक है, क्योंकि अब जो डियर है उसे ट्रस्ट हो चुका है। The hunter was then able to easily tie a rope about her neck and capture her. अब क्या है कि वो बिना किसी डर के एंड इसके साथ ही अब वो जो डियर है वो उस huntsman है जो उसके ऊपर विश्वास करती है, तब क्या है कि जो huntsman है वो क्या है कि अब एबल हो चुका है, यानी कि योग्य हो चुका है कि वो इजी वे में क्या है कि अब उस डियर को टाई यानी कि बाँध सकता है रोप मीन्स रस्सी के साथ, उसकी नेक है जो उसमें क्या है वो रस्सी बाँध सकता है और उसे कैप्चर कर सकता है। He then notes how strange it is, तब वो जो huntsman है वो ये नोटिस करता है कि कितनी अजीब सी बात है, जिसके पीछे वो इतनी देर से भाग रहा था, तब तो क्या है कि वो जो डियर है वो उसके हाथ ही नहीं आ रही थी, और जब उसने भागना छोड़ दिया तब वो जो डियर है वो अपने आप ही उसके पास अब यानी कि आ गई और उसे सरेंडर कर दिया। It is to see a wild, यहाँ पर वाइल्ड आएगा W I L D, to see a wild animal so tame to be catch catch in the way. तब वो सोचता है कि ये इतना वाइल्ड एनिमल था जो कि मेरे कंट्रोल में ही नहीं आ रहा था, यानी कि मैं इसे कंट्रोल नहीं कर पा रहा था, और अब ये इतना ज़्यादा टैम हो चुका है, इतना ज़्यादा अच्छा और इतना नॉर्मल यानी कि सॉफ्ट हो चुका है कि खुद ही मेरे पास आ चुका है और मैंने इसे आसानी से अब पकड़ लिया। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट आएगा writing style of the poem जिसमें आपको ये बताना है कि जो पोइम है वो किस तरीके से लिखी गई है, इसमें राइम स्कीम कैसी है, ये सब चीज़ें। The sonnet is written in the form of an English or Shakespearean sonnets consisting of four open quatrain followed by a couplet. तो ये जो सोनेट है ये किस फॉर्म में लिखा गया है? तो ये शेक्सपियरियन सोनेट है जो उसमें लिखा गया है, जिसमें क्या होता है कि फोर फोर तो क्वाड्रेंस होते हैं और लास्ट में क्या है कि एक कपलेट होता है। The rhyme scheme of the sonnet is A B A B C D C D E F E F G G. Quatrain का क्या मीन्स होता है कि स्टार्टिंग में तो क्या है कि जो यानी कि यहाँ पर लिखा हुआ है फोर क्वाट्रेंस, यानी कि इसमें क्या है कि चार चार लाइंस का एक ग्रुप होता है एंड लास्ट में क्या है अ कपलेट, यानी कि उसमें क्या है दो लाइंस का ग्रुप होता है। The lines are written in iambic pentameter and इसके साथ ही ये जो सोनेट है इसकी जो लाइंस हैं वो किसमें लिखी गई हैं, आयम्बिक पेंटामीटर में, यानी कि इसमें छंद वगैरह बताए गए हैं। The poem is written in the first person और ये जो पूरी पोइम है ये फर्स्ट पर्सन में लिखी गई है। मीन्स कि इस पोइम में क्या है कि जो मेन जो भी बात कर रहा है, यानी कि इस पोइम में जो भी अपने थॉट्स वगैरह बता रहा है वो फर्स्ट पर्सन ही है। मीन्स कि एक ही पर्सन है जो वो सारी बातें बता रहा है, यानी कि यहाँ पर huntsman है जो उसने अपने बारे में सारा कुछ बताया है। In this sonnet poet uses simile comparing the lover to a hunter. तो ये जो सोनेट है इसमें काफ़ी ज़्यादा सिमिल मेटाफर का यूज़ किया गया है, जैसे कि उसने लवर को कंपेयर किया है एक हंटर के साथ and beloved to a deer, और जो बिलव्ड है जो प्रेमिका है उसको एक डियर एक हिरन के साथ कंपेयर किया है। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है सजेशन या फिर आइडिया ऑफ द पोएम, कि इस जो सोनेट है इससे हमें क्या सजेशन मिलता है या फिर क्या आइडिया मिलता है, जो भी मॉरल थॉट आप समझ सकते हो। The poet compare the lover to a hunter, तो इस सोनेट में जो पोइट है उन्होंने कंपेयर किया है लवर को एक हंटर के साथ and the beloved to a deer, और जो प्रेमिका है उसको एक डियर के साथ। The poet compare the lover to a hunter pursuing a deer unsuccessfully. तो इसमें क्या होता है कि वो जो हंटर है यानी कि जो लवर है वो क्या है कि उस डियर के पीछे पीछे भागता है, लेकिन क्या है कि वो अनसक्सेस यानी कि वो असफल हो जाता है। When the hunter sit down to rest, और जब वो थक जाता है, निराश हो जाता है, तब क्या है वो नीचे यानी कि बैठ जाता है। And tired from the tired means थक जाना, फ्रॉम द एक्सटेंड चेस, कि वो इतना ज़्यादा उसका पीछा कर रहा है, इतना ज़्यादा भाग दौड़ कर रहा है, जब वो देखते हैं कि उसके हाथ डियर नहीं लग पा रहा है, तब क्या है कि वो थक जाता है और वो बैठ जाता है। The deer return to drink at the at a brook, तब क्या है कि वो जो डियर है वो खुद ही क्या है कि उस छोटी सी नदी जहाँ पर वो बैठा होता है उसके पास कोई नदी है वो बह रही होती है, डियर वहाँ पर अपने आप ही आ जाता है। This suggestion that, तो इससे हमें क्या पता चलता है, perhaps in love aggressive pursuit is not only the successful technique.
कि शायद जो प्यार है उसमें जो अग्रेसिव परसुट यानी कि किसी के साथ धक्के से किसी के पीछे भागना, ये सही टेक्निक नहीं होती है। Instead the beloved need to consent of her own free will. तो यहाँ पर जो बिलव्ड है उसकी भी यानी कि एक क्या है, मंजूरी, एक सहमति होनी चाहिए। हमें किसी के पीछे भी हाथ धोकर पीछे नहीं पड़ना चाहिए। हमें सामने वाला जो पर्सन है उसकी क्या थिंकिंग है, उसकी क्या इच्छा है, उसका भी ध्यान देना चाहिए। As we see in the last quatrain, जो कि हम लास्ट की जो लाइन्स है उसमें देखते हैं। सो होपफुली आपको ये जो सोनेट है उसकी समरी समझ में आ गई होगी। एंड अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.